नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपना चैनल जिसका नाम है Kewal Exam. इसमें हम यूथ कंपटीशन की एक बुक पढ़ रहे हैं जिसमें Indian Geography और वर्ल्ड ज्योग्राफी को जोड़ के एक लाख प्रश्नों को सम्मिलित किया गया है, जिसमें अब तक हमने भारत के भू आकृतिक प्रदेशों में जो है हिमालय वाले क्षेत्र पढ़ चुके थे। आज जो हम पढ़ने जा रहे हैं उस टॉपिक का नाम आप देख पा रहे हैं, यहाँ पास क्या लिखा हुआ है, उत्तर भारत के विशाल मैदान। यानी कि जो उत्तर भारत है हमारा, गंगा, ब्रह्मपुत्र और साथ ही साथ आप देखेंगे <clears throat> सिंधु नदी का जो मैदान है उसके बारे में अब तक भारत में होने वाली विभिन्न परीक्षाओं में क्या-क्या प्रश्न इस क्षेत्र से बने उसको सम्मिलित किया गया है। तो चलिए प्रारंभ करते हैं, लेकिन उससे पहले अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कर लीजिए। वीडियो अच्छे लग रहे हैं लाइक करिए और सुझाव देने के लिए कमेंट भी करिए। चलिए प्रारंभ करते हैं। उत्तर भारत के मैदान को किस अन्य नाम से जाना जाता है, यानी कि जो उत्तर भारत का हमारा मैदान है उसे हम और किस किस नाम से जानते हैं, तो नाम आप देखेंगे सिंधु, गंगा, ब्रह्मपुत्र के मैदान से जानते हैं। इस कौन नाम से? सिंधु, गंगा और ब्रह्मपुत्र के मैदान के नाम से जानते हैं। सिंधु, गंगा और ब्रह्मपुत्र के मैदान का क्षेत्रफल लगभग कितना है, देखेंगे 7.8 लाख वर्ग किलोमीटर है। विश्व का सर्वाधिक जलोढ़ निक्षेपित मैदान कौन सा है? उत्तर भारत का विशाल मैदान। देखिए सर्वाधिक जलोढ़ निक्षेप का मतलब क्या होता है? इसका मतलब ये होता है जब नदियां हिमालय से बह के आ रही थी तो क्या कर रही थी, अपने साथ वो कुछ मिट्टियां भी ला रही थी, कुछ अवशिष्ट कंकड़ भी लाती हैं। जब यदि आपने देखे होंगे ना, जब किसी क्षेत्र में बाढ़ आती है और बाढ़ आने के बाद जब बाढ़ वापस जाती है तो उस बाढ़ का जो मलबा होता है, यानी कि वह पदार्थ जो उस पानी के साथ बह के आया हुआ, जैसे बालू, मिट्टी, गंदगी, वो क्या होता है उस धरातल पर बैठ जाती है। जैसे बाढ़ हटती है आप देखेंगे वहाँ कीचड़ बैठ जाता है, वो कीचड़ को ही जलोढ़ कहा जाता है। ऐसे ही जब हिमालय से नदियां निकल रही थी, गंगा, ब्रह्मपुत्र और सिंधु नदी, तो क्या कहते हैं उत्तर भारत के मैदान को धीरे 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 अपने जलोढ़ से निक्षेपित कर रही थी। जल का लोढ़ जो होगा, जल का बचा हुआ हिस्सा जो होगा, वो धीरे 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 क्या कहते हैं फैलाव कर। पहले बहुत गड्ढे वड्ढे थे, ये मैदान नहीं था। फिर क्या हुआ, जलोढ़ आता गया, हर बार बाढ़ सर्व हर वर्ष आती गई और जलोढ़ बढ़ता चला गया, जलोढ़ बढ़ता चला गया। जलोढ़ बढ़ने के बाद देखेंगे एक वक्त ऐसा आएगा कि मान लीजिए यहाँ पास ये नदी आ रही है, एक मिनट रुकिए, ऐसे नहीं, इसको समझिए, यहाँ से नदी आ रही है। अब यहाँ यहाँ धीरे धीरे अपना जो हर साल जलोढ़ अपना छोड़ चली जा रही है, तो ये जो पूरा मैदान होगा, ये जो पूरा क्षेत्र होगा, ये ऊंचा हो जाएगा। अब क्या करेगी नदी, यहाँ से आएगी, अपना मार्ग परिवर्तित करके ऐसे बहेगी या ऐसे बहेगी, और ये ऊंचा वाला जो मैदान बचे बन जाएगा, इसे ही हम उत्तर भारत का मैदान कहेंगे। यही जलोढ़ निक्षेपण है, ये बात ध्यान रखिएगा।
तो अब इसके आगे जो प्रश्न बने वो देखते हैं। मैंने आपको बता दिया कि जो <clears throat> सर्वाधिक जलोढ़ निक्षेपित है वो उत्तर भारत का विशाल मैदान है, जिसमें आपको देखिए मिलेगा कि उत्तर प्रदेश का क्षेत्र मिल जाएगा, दिल्ली मिल जाएगा, उसके बाद राजस्थान मिल जाएगा, उत्तर प्रदेश सबसे ज़्यादा मिलेगा। ये सब क्षेत्र जो है जलोढ़ निक्षेप के क्षेत्र हैं। अब उसके आगे देखते हैं, उत्तर भारत के मैदान की ढाल किस प्रकार की है? तो अत्यंत मंद ढाल है। क्यों अत्यंत मंद ढाल है? क्योंकि यहाँ जलोढ़ निक्षेपण जो हो रहा है वो धीरे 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 हो रहा है। तो एक पूरे विस्तृत क्षेत्र को कवर करने के लिए क्या होता है, धीरे धीरे करके वहाँ जलोढ़ निक्षेप किया जाता है, तो अत्यंत मंद ढाल वहाँ से बनता है। अब उत्तर भारत के विशाल मैदान का सर्वाधिक भाग किस भारतीय राज्य में है? वह आपको देखने को मिलेगा उत्तर प्रदेश में है। इसलिए आपको उत्तर प्रदेश में सर्वाधिक जलोढ़ मृदा देखने को मिलती भी है। तो ये एक हो गया ब्रीफ। अब देखते हैं जो जितने भी मैदान बने हैं वो कैसे कैसे किस किस क्रम के मैदान हैं। सबसे पहला आएगा भाबर का मैदान आएगा। इसमें क्या प्रश्न बने ये देख लेते हैं। उत्तर भारत में उप हिमालयी क्षेत्र के सहारे फैले समतल मैदान को क्या कहते हैं? इसे कहते हैं भाबर का मैदान। यानी कि उत्तर भारत के उप हिमाचल क्षेत्र, जो हिमाचल क्षेत्र है वहाँ जो मैदान बना है उसे हम भाबर मैदान कहते हैं। भाबर मैदान का विस्तार कहाँ तक है? भाबर मैदान का विस्तार आपको देखेंगे सिंधु नदी से लेकर तीस्ता नदी के मध्य मिलता है। सिंधु और तीस्ता नदी के मध्य जो मैदान मिलता है उसे हम भाबर का मैदान कहते हैं। अब देखते हैं भाबर मैदान की चौड़ाई कितनी है? इसकी चौड़ाई आठ से दस किलोमीटर की है। भाबर मैदान की ऊंचाई कितनी है? ये ऊंचाई शब्द देखिएगा यहाँ पर कितनी है, वह देखेंगे 200 से लेकर 300 मीटर की ऊंचाई है। शिवालिक का जलोढ़ पंख किस मैदान को कहते हैं? वह कहते हैं भाबर के मैदान को कहते हैं। ये बात ध्यान रखिएगा आपको। अब है तराई का मैदान। तराई का मैदान आप देखेंगे उसके बाद जो मैदान।
पूछना होगा तो। अब तराई मैदान की चौड़ाई लगभग कितनी है? देखने को मिलेगा 10 से 20 किलोमीटर की चौड़ाई है। नोट, नोट में क्या आया है? तराई के मैदान में महीन कंकड़, पत्थर, रेत तथा चिकनी मिट्टी का निक्षेपण पाया जाता है। तराई क्षेत्र में भाबर की लुप्त नदियां पुनः सतह पर जीवित हो जाती हैं। तराई क्षेत्र में कहते हैं, देखो जो भाबर का मैदान होता है ना, वो बहुत ज़्यादा जलोढ़ से भरपूर मैदान है। तो उसमें क्या होता है ना, जब वहाँ नदियाँ आती हैं तो उसमें जो है थम जाती नदियाँ, अंदर ही अंदर छुप जाती हैं। लेकिन फिर अंदर की दरारों से निकलते हुए जब वो तराई क्षेत्र में पहुँचती हैं तो वह नदियाँ पुनः सतह पर दिखने लगती हैं। यही वो बताना चाह रहा है। अब आगे देखते हैं, तराई का मैदान घने वनों से ढका हुआ है। मतलब तराई के मैदान में आपको ज़्यादा से ज़्यादा पेड़ पौधे देखने को मिलेंगे, अच्छे से अच्छे बागान देखने को मिलेगा। उसका मेन रीज़न ये है क्योंकि तराई के क्षेत्रों में नदियों का प्रवाह फिर से मिलने लगता है। अब नया टॉपिक है बांगर का मैदान। पहले भाबर का मैदान, फिर तराई का मैदान, अब आ रहा है बांगर का मैदान। बांगर का मैदान किस प्रकार की मिट्टी से निर्मित हुआ है? तो वो पुरानी जलोढ़ मिट्टी से है, यानी जो पुराने समय पे जो यहाँ जलोढ़ इकट्ठा हुआ है उससे बांगर का मैदान निर्मित हुआ है। ये बात ध्यान रखिएगा, बांगर का मैदान पुरानी जलोढ़ मिट्टी से बना हुआ है। अब है बांगर के मैदान का विस्तार मुख्यतः किन राज्य में है? बांगर के मैदान का विस्तार मुख्यतः पंजाब एवं उत्तर प्रदेश में है। कहाँ देखने को मिलेगा? पंजाब एवं उत्तर प्रदेश में देखने को मिलेगा। बांगर मैदान के कुछ क्षेत्र में, बांगर मैदान के कुछ क्षेत्रों में अत्यधिक सिंचाई के कारण मृदा की ऊपरी सतह पर नमक की सफ़ेद परत जम जाती है। इन्हें क्या कहा जाता है? इन्हें रेह अथवा कल्लर कहा जाता है। जब हम सिंचाई के लिए देखेंगे अत्यधिक उर्वरकों का उपयोग करते हैं, अत्यधिक हम क्या करते हैं, सिंचाई करते हैं, तो जो परत होती है उसके ऊपर देखने को क्या मिलेगा आपको? परत के ऊपर आपको देखने को मिलेगा एक प्रकार की एक परत जमती जो सफ़ेद कलर की होती है, नमक नुमा। उस परत जो नमक नुमा रहती है उसे क्या कहते हैं? उसे रेह अथवा कल्लर कहते हैं। ये बात ध्यान रखिएगा। बांगर मै-, मैदान में अपरदन के कारण उभरी कंक्रीटली मिट्टी को क्या कहा जाता है? उसे कहा जाता है भूड़ कहा जाता है। जो बांगर के मैदान में अपरदन के कारण, अपरदन कट छट के कारण जो जो उभरी कटीली मिट्टी मिलती है उसे क्या कहते हैं? उसे भूड़ कहा जाता है।
अब आएगा खादर का मैदान। पहले आप देखेंगे भाबर का, तराइन, बांगर, अब खादर का मैदान देखते हैं क्या है। खादर का मैदान इस प्रकार की मिट्टी द्वारा निर्मित है, ये नवीन जलोढ़ मृदा से निर्मित है, जबकि वहीं आप बांगर का मैदान पुरानी जलोढ़ मृदा से देखेंगे निर्मित। वहीं खादर का मैदान नवीन जलोढ़ मृदा से है, ये बात ध्यान रखिएगा। अब है खादर के मैदान का विस्तार मुख्यतः किन राज्यों में है? ये देखिए मेरे को मिलेगा पूर्वी उत्तर प्रदेश, बिहार और पश्चिम बंगाल। यानी कि आप उत्तर प्रदेश से स्टार्ट करेंगे पूर्व से, तो उसके बाद बिहार पड़ेगा और फिर पश्चिम बंगाल। तो ये क्षेत्र आपको कौन से देखने को मिलेगा? ये आपको नवीन जलोढ़ मृदा का क्षेत्र देखने को मिलेगा। यहाँ पर देखेंगे चावल की खेती अधिकतर होती है, क्योंकि चावल की खेती में आपको धान की खेती में पानी की आवश्यकता पड़ती है, इसीलिए आप देखेंगे खादर के मैदान जो है पूर्वी उत्तर प्रदेश, बिहार एवं पश्चिम बंगाल। खादर भूमि की मृदा में नमी धारण करने की क्षमता का मुख्य कारण क्या है? इसकी मुख्य क्षमता का जो कारण है वो देखेंगे चीका की अधिकता। यानी खादर भूमि में जो मृदा में नमी धारण, जो ज़्यादा से ज़्यादा मृदा जो पानी सोख लेती है, उसका कारण क्या है? उसका कारण है चीका की अधिकता। चीका की अधिकता से क्या होता है ना, जो पानी सोखने की क्षमता होती है भूमि की, या वो जो मिट्टी की भूमि जो पानी सोखने की क्षमता होती है वो बढ़ जाती है, जिसके कारण हमें जब चावल की खेती करनी रहती है, धान की खेती, तो हम, हमें अत्यधिक पानी की आवश्यकता पड़ती है। यही कारण है कि अगर हमारे भारत में मानसून देर से आता है या नहीं आता है तो हमारा जो ब्रेड बास्केट है इंडिया का, जैसे कि पूर्वी उत्तर प्रदेश, बिहार, पश्चिम बंगाल, इन सब क्षेत्रों में क्या होता है, सूखा पड़ने लगता है। सूखा को निपटान करने के लिए हम क्या करते हैं, अत्यधिक ट्यूबवेल की आवश्यकता पड़ती है। ट्यूबवेल से पानी निकालने पे क्या घाटा होता है, तो जो जल स्तर होता है वो धीरे धीरे जो है कम होने लगता है, जिससे वर्तमान समय में यहाँ आने वाली जो सबसे बड़ी जलवायु समस्या में से पानी एक समस्या है, उसमें आप देखेंगे बढ़ोतरी होने लगती है। तो वो सब हो किस लिए रहा है, वो सब चीका मिट्टी, चीका की अधिकता के कारण होता है। अब आगे देखेंगे पंजाब में खादर मैदान को किस नाम से जाना जाता है? पंजाब में खादर मैदान को बेट नाम से जाना जाता है। अब नोट देख लेते हैं। खादर मैदानी, खादर मैदानी क्षेत्र कृषि कार्य हेतु बहुत उपजाऊ होता है।
जैसा कि आपको अभी मैंने बताया था कि यहाँ खेती करना काफ़ी आसान होता है, इसलिए काफ़ी कृषि कार्य हेतु बहुत उपजाऊ होता है। खादर प्रदेश नदियों के निचले हिस्से में होता है। कहाँ होता है? नदियों के निचले हिस्से में होते हैं, जिस पर बाढ़ के समय समय पर जलोढ़ की नई परतें जम जाती है। इसलिए देखिए उत्तर प्रदेश, बिहार, पश्चिम बंगाल जब बाढ़ आती है तो जो खेतों तक वो पहुंचती है तो एक नई मिट्टी अपने साथ जो जलोढ़ लाई रहती है वो मैदान के ऊपर बिछा देती है, जिसके कारण आपको देखने को मिलेगा एक नई परत जमती है और वो नई परत जो जमती है वो काफ़ी ज़्यादा उपजाऊ भी होती है। अब है खादर मैदानी क्षेत्र गेहूं, चावल, जूट, तिलहन, दलहन, गन्ना आदि के लिए प्रसिद्ध है। इसलिए देखिए जो जूट की खेती होती है वो पश्चिम बंगाल में सर्वाधिक होती है। हम्म, बांग्लादेश में सर्वाधिक क्यों? क्योंकि वहाँ खादर के मैदान पाए जाते हैं। इन्हीं सब क्षेत्रों में आपको गन्ना की उत्पादकता देखने को मिलेगी, चावल की, गेहूं की, इसीलिए इसे ब्रेड बास्केट ऑफ इंडिया कहा जाता है। ये बात ध्यान रखिएगा। अब है डेल्टाई क्षेत्र। डेल्टाई क्षेत्र आपको देखने को मिलेगा जो बांग्लादेश और या पश्चिम बंगाल में है। डेल्टा के मैदानों की उच्च भूमि को क्या कहा जाता है? उसे चार कहा जाता है। जो डेल्टाई, डेल्टा के मैदान की जो उच्च भूमि होती है, सब जगह से जलोढ़ आ रहा आ रहा और कहीं की भूमि अचानक ऊपर हो जा रही है, वहाँ ज़्यादा निक्षेप आ रहा है, उससे पानी कट के अगल बगल से जा रहा है, तो उस उठे जो उठा हुआ भाग होता है उसे हम चार कहा जाता है। अब है डेल्टा मैदान का विस्तार। डेल्टा मैदान का विस्तार किस क्षेत्र में पाया जाता है? डेल्टा मैदान का विस्तार निचली गंगा घाटी पश्चिम बंगाल में पाया जाता है। अब है पंजाब का मैदान। किसका? पंजाब का मैदान। सिंधु तथा इसकी सहायक नदियां जैसे झेलम, चिनाब, रावी, व्यास तथा सतलज के द्वारा निर्मित मैदान को क्या कहा जाता है? इसे पंजाब का मैदान कहा जाता है। देखिए पंजाब पांच नदियों से मिलकर बना हुआ है, इसलिए इसे पंजाब कहा जाता है। पंजाब के क्षेत्र पंजाब क्यों कहा जाता है? क्योंकि वो पांच नदियों से मिलकर बना है। इसमें देखेंगे सिंधु तथा इसकी सहायक नदियां जैसे झेलम, चिनाब, रावी, व्यास तथा सतलज, सतलज द्वारा निर्मित मैदान को क्या कहते हैं? पंजाब कहा जाता है। अब है पंजाब की पुरानी जलोढ़ भूमि यानी बांगर को क्या कहा जाता है? उसे बेडलैंड या अनुर्वरक भूमि कहा जाता है। पंजाब के पर्वतीय पादीय मैदान में नदियों के द्वारा अपरदन से निर्मित भूमि को क्या कहते हैं? उसे चास या चौस कहा जाता है। ये बात ध्यान रखिएगा।
पानी पीते रहना चाहिए भाई। अब उसके आगे देखते हैं, पंजाब मैदान के दोआब क्षेत्र। जो पंजाब के दो आब, दो नदियों के आपको दोआब कहा जाता है। तो आप देखेंगे पंजाब में जो दोआब का क्षेत्र है उसके बारे में यहाँ जो प्रश्न बने हैं उनके बारे में यहाँ उल्लेख किया गया है। दो नदियों के मध्य स्थित भूमि को क्या कहते हैं? उसे दोआब कहते हैं। क्या कहते हैं? दोआब कहते हैं। बारी दोआब इनके बीच आता है, वो आए आपको व्यास एवं रावी नदी के मध्य बारी दोआब आता है। देखिए इसको ऐसे याद रखिएगा, बारी दोआब को मैं थोड़ा सा हिंट कर दे रहा हूँ, आप ना ना भी याद कर रख पाएंगे तो एग्जाम में अगर ऑप्शन दिखेगा तो आप टिक करने में आसानी रहेंगे। बारी का जो ये बा है इसको आधा मानिए, बा और री, ये हो गया व्यास का भाग हो गया और ये हो गया पीछे का रावी का भाग। तो बारी दोआब व्यास और रावी नदी के मध्य। सिंधु सागर दोआब वो झेलम और चिनाब एवं सिंधु के मध्य आएगा। चज दोआब देखेंगे आपको चिनाब और झेलम के दोआब पे आएगा। रचना दोआब में देखेंगे रावी नदी और चिनाब नदी के मध्य आएगा। बिस्ता दोआब आप देखेंगे व्यास एवं सतलज के मध्य आएगा। व्यास एवं व्यास एवं रावी नदी के मध्य, व्यास एवं रावी नदी के मध्य कौन सा दोआब क्षेत्र स्थित है? तो व्यास और रावी नदी के मध्य बारी दोआब का क्षेत्र स्थित है। व्यास एवं रावी नदी के मध्य कौन सा दोआब क्षेत्र है? तो व्यास से आप देखेंगे बा बनाएंगे और रावी से वी लेंगे, आप री लेंगे तो बारी दोआब आएगा। अब आएगा रावी एवं चिनाब नदियों के मध्य कौन सा दोआब स्थित है? रावी एवं चिनाब के मध्य देखेंगे रचना दोआब आएगा। देखिए प्रश्न काफी बार आ चुके हैं तो यहाँ पास विस्तार में दिया गया है। यह पुस्तक का उद्देश्य ही यही है कि अब तक जो एक लाख प्रश्न आए हुए हैं विभिन्न परीक्षाओं में एक सब्जेक्ट को लेकर, उनको एक जगह इकट्ठा कर देना है। तो ये बात ध्यान रखिएगा। तो फिर अब आगे देखते हैं, झेलम और चिनाब एवं सिंधु नदी के मध्य कौन सा दोआब क्षेत्र स्थित है? उसे कहेंगे सिंधु सागर दोआब। क्या कहेंगे? सिंधु सागर दोआब कहेंगे। चिनाब एवं झेलम नदी के मध्य कौन सा दोआब क्षेत्र स्थित है? उसे कहेंगे चज दोआब कहेंगे। क्या कहेंगे? चज दोआब कहेंगे। व्यास एवं सतलज नदी के मध्य कौन सा क्षेत्र स्थित है? व्यास और सतलज नदी के मध्य बिस्ता दोआब स्थित है।
अब देखेंगे राजस्थान का मैदान। राजस्थान के मैदान के बारे में हम यहाँ देखेंगे। राजस्थान का मैदान तथा केंद्रीय उच्च भूमि के मध्य कौन सा पर्वत एक द्विभाजक रेखा का कार्य करता है? वह करेगा अरावली पर्वत करेगा। याद रखिएगा कि राजस्थान का मैदान तथा केंद्रीय उच्च भूमि के मध्य कौन सा पर्वत एक कौन सा पर्वत एक विभाजक रेखा का कार्य करेगा? उसे कहेंगे अरावली पर्वत कहेंगे। क्या कहेंगे? अरावली पर्वत कहेंगे। राजस्थान के मैदान में राजस्थान बांगर और थार मरुस्थल की विभाजक रेखा क्या है? उसे कहेंगे हम 25 सेंटीमीटर समवर्षा रेखा है। राजस्थान बांगर की उर्वरक भूमि को क्या कहते हैं? तो राजस्थान की बांगर की उर्वरक भूमि को हम कहते हैं रोही कहते हैं। राजस्थान के मैदान में कृषि हेतु जल संसाधन के लिए किस शहर का, किस नहर का विकास किया गया है? तो इंदिरा गांधी नहर का विकास किया गया, उसे ध्यान से आप लोग याद रखिएगा। इंदिरा गांधी नहर का विकास जो हुआ है वो राजस्थान के मैदानी क्षेत्र में जो कृषि हेतु जल उपलब्ध कराना उसके लिए इंदिरा गांधी नहर का, का विकास किया गया है। राजस्थान के मैदान की एक प्रमुख नदी कौन सी है? तो देखने को मिलेगा लूनी नदी जो है बहुत ही महत्वपूर्ण नदी है वहाँ की। भारत की भारत की सबसे बड़ी अंतःस्थली खारे पानी की झील यानी कि सांभर झील उत्तर भारत के किस मैदान में अवस्थित है? तो आपको देखने को मिलेगा वो राजस्थान के मैदान में है। अब इससे एक प्रश्न और निकलेगा कि सांभर झील किस प्रकार की झील है? मीठे पानी की झील है कि खारे पानी की झील है? तो याद रखिएगा सांभर झील जो है वो खारे पानी की झील है और वो भारत के राजस्थान में पाई जाती है। अब उसके आगे देखते हैं हम क्या है। राजस्थानी राज राजस्थान मैदानी क्षेत्र में राजस्थान मैदानी क्षेत्र में पहाड़ियों से घिरे अभिकेंद्री अपवाह वाले विस्तृत समतल गर्त को क्या कहते हैं? उसे कहते हैं बालसन कहते हैं। ये बात ध्यान रखिएगा। राजस्थान मैदानी क्षेत्र में पहाड़ी से घिरे अभिकेंद्री अपवाह वाले विस्तृत समतल गर्त को क्या कहते हैं? उसे बालसन कहते हैं। याद रखिएगा बालसन कहा जाता है। अब अन्य महत्वपूर्ण तथ्यों पे एक नजर कर लेते हैं क्योंकि यहाँ से प्रश्न भी बनते हैं।
अब प्रश्न है कि राजस्थान के मैदान में थार मरुस्थल खनिज तेल, जिप्सम और नमक के भंडारण की दृष्टि से भारत का एक महत्वपूर्ण क्षेत्र है। और वो क्षेत्र कौन सा है? वो आप देखेंगे राजस्थान है, जहाँ खनिज तेल, जिप्सम और नमक के भंडारण पाए जाते हैं। राजस्थान मैदान का एक बड़ा भाग बाकू बालुका स्तूप से ढका हुआ, किससे ढका हुआ है? बालुका स्तूप से ढका हुआ है। अब देखेंगे हम गंगा का मैदान। गंगा का मैदान एक ऐसा पोर्शन है जहाँ से प्रश्न बन जाता है। उसका रीज़न क्या है? क्योंकि अगर आप इस क्षेत्र की परीक्षाएँ दे रहे हैं, दे रहे हैं तो देखेंगे यहाँ से प्रश्न बनना वहाँ के राज्य के स्पेशल प्रश्न में आ जाता है। चलिए देखते हैं गंगा के मैदान का विस्तार मुख्यतः किन राज्यों में है? वो उत्तर प्रदेश, बिहार और पश्चिम बंगाल में मिलेगा। गंगा तथा उसकी सहायक नदियों के द्वारा निर्मित मैदान को तीन भागों में बांटते हैं। पहला देखेंगे कौन-कौन से हैं। ऊपरी गंगा का मैदान जो मिलेगा आपको पश्चिमी उत्तर प्रदेश में मिलेगा। मध्य गंगा का मैदान पूर्वी उत्तर प्रदेश एवं बिहार में मिलेगा और निम्न गंगा का मैदान आपको पश्चिम बंगाल में मिलेगा। एक बार फिर देख लीजिए, ऊपरी गंगा का मैदान, जो ऊपरी गंगा का मैदान है वो पश्चिमी उत्तर प्रदेश में आएगा। अब है मध्य गंगा का मैदान। मध्य गंगा का मैदान आपको देखने को मिलेगा पूर्वी उत्तर प्रदेश एवं बिहार में देखने को मिलेगा और निम्न गंगा का मैदान आपको पश्चिमी उत्तर प्रदेश में देखने को मिलेगा। ये बात ध्यान रखिएगा। अब है ऊपरी गंगा के मैदान का पश्चिमी भाग क्या कहलाता है? उसे कहते हैं रुहेलखंड का मैदान कहते हैं। क्या कहते हैं? रुहेलखंड का मैदान कहा जाता है। ऊपरी गंगा मैदान का पूर्वी भाग किस नाम से जाना जाता है? तो जाना जाता है अवध के मैदान के नाम से जाना जाता है। ऊपरी गंगा का मैदान का पूर्वी भाग, फिर फिर देख लीजिए, ऊपरी गंगा मैदान का पूर्वी भाग किस नाम से जाना जाता है? अवध के मैदान के नाम से जाना जाता है। वहीं ऊपरी गंगा के पश्चिमी भाग को क्या कहते हैं? रुहेलखंड का कहते हैं। ये सारे क्वेश्चन जो है आप यूपी स्पेशल पढ़ेंगे तो वहाँ आएगा। अगर आप यूपी की कोई परीक्षाएँ दे रहे हैं, जैसे आप यूपी अधीनस्थ सेवा आयोग की दे रहे हो या यूपी लोक सेवा आयोग की परीक्षा दे रहे हो, तो वहाँ ये प्रश्न आने कंपलसरी हो जाते हैं। अब है गंगा के मैदान में जहाँ तहाँ गर्त पाए जाते हैं, इन्हें पटना तथा मोकामा के निकट क्रमशः किन नामों से जाना जाता है? इन्हें जल्ला और टाल के नाम से जाना जाता है। जल्लाई जलपाईगुड़ी तथा दार्जिलिंग जिले का पर्वतीय तथा तराई का क्षेत्र क्या कहलाता है? इसे दुआर कहते हैं, दुआर कहा जाता है। बात ध्यान रखिएगा, जलपाईगुड़ी तथा दार्जिलिंग जिले का पर्वतीय तथा तराई क्षेत्र क्या कहलाता है? इसे दुआर कहा जाता है। ये बात ध्यान रखिएगा। अब कुछ विशेष तथ्य देख लेते हैं। गंगा के मैदान की रचना एक अग्र अग्रगर्त में हुई है। कैसा हुई? एक अग्रगर्त में हुई है। मध्य गंगा के मैदान को गोखुर झील बता गोखुर झील बहुताय में पाए जाते हैं, क्योंकि इन नदियों में क्योंकि इस नदी में नदी विसर्प रूप में बहती है। अब है ब्रह्मपुत्र का मैदान। किसका? ब्रह्मपुत्र का मैदान। हिमालय पर्वत एवं मेघालय के पठार के मध्य कौन सा मैदानी क्षेत्र अवस्थित है? उसे हम कहेंगे ब्रह्मपुत्र का मैदान। ब्रह्मपुत्र ब्रह्मपुत्र मैदान ब्रह्मपुत्र मैदान में किस फसलों की कृषि की जाती है? की जाती है, आप देखेंगे चावल तथा पटसन की कृषि की जाती है। ब्रह्मपुत्र के मैदान का ब्रह्मपुत्र के मैदान का विस्तार मुख्यतः किस राज्य में है? वो पाए पाए जाएंगे असम में पाया जाएगा, ये बात ध्यान रखिएगा। विश्व का सबसे बड़ा नदी द्वीप यानी कि माजुली द्वीप किस मैदानी क्षेत्र में अवस्थित है? वह आप देखेंगे ब्रह्मपुत्र ब्रह्मपुत्र के मैदानी क्षेत्र में अवस्थित है। भारत की प्रमुख भारत की प्रमुख नदियां देख लेते हैं कि भारत में कौन-कौन सी प्रमुख नदियां हैं, उनके बारे में देखते हैं। सॉरी, प्रमुख घाटियां, नदियां मैंने पढ़ दिया गलती से। देखेंगे भारत की प्रमुख घाटियां कौन-कौन सी हैं। पहले देखेंगे आप कश्मीर, फिर नुब्रा, फिर सुरु घाटी इस भारतीय केंद्र शासित प्रदेशों में अवस्थित है और देखेंगे जम्मू कश्मीर में है। कौन सी घाटी हेमिस राष्ट्रीय उद्यान हेतु मार्ग उपलब्ध कराती है? वह मर्ख घाटी लद्दाख की। महान हिमालय एवं पीर पंजाल श्रेणियों के मध्य कौन सी घाटी अवस्थित है? घाटी है कश्मीर घाटी अवस्थित है। सियाचिन हिमनद सियाचिन हिमनद से निकलने वाली नुब्रा घाटी द्वारा कौन सी घाटी निर्मित होती है? उसे ही कहते हैं नुब्रा घाटी कहते हैं। हिमाचल प्रदेश के अंतिम गांव चिटकुल को मार्ग प्रदान करने वाली कौन सी घाटी जो मार्ग मार्ग प्रदान करने वाली घाटी कौन सी है? वो देखेंगे किन्नौर घाटी है। हिमाचल प्रदेश में स्थित किस घाटी को बास्पा घाटी के नाम से भी जाना जाता है? वो है सांगला घाटी है। हिमाचल प्रदेश में।
हिमाचल प्रदेश में छोटा यूनान के रूप में प्रसिद्ध घाटी कौन सी है? उसे हम कहेंगे मालना घाटी कहेंगे। धौलाधर एवं पीर पंजाल श्रेणियों के मध्य कौन सी घाटी अवस्थित है? उसे हम कहेंगे कुल्लूर घाटी कहेंगे। लाहुरा, पंगवाला और भोटिया जनजाति किस घाटी क्षेत्र में निवास करती है? उसे कहेंगे पांगी घाटी कहेंगे। बौद्धों का प्रसिद्ध ताबो मठ किस घाटी में अवस्थित है? वो अवस्थित है स्पीति घाटी हिमाचल प्रदेश में है। चंद्र एवं भागा नदियाँ किस घाटी से होकर प्रभावित होती हैं? वो होती हैं लाहुरा घाटी से प्रभावित होती हैं। प्रमुख सांस्कृतिक एवं पर्यटन स्थल धर्मशाला किस घाटी में अवस्थित है? कांगड़ा घाटी में अवस्थित है। कहाँ है? कांगड़ा घाटी में अवस्थित है। शिवालिक हिमालय एवं लघु हिमालय के मध्य कौन सी घाटी अवस्थित है? वो घाटी है दून घाटी है। कौन सी है? दून घाटी है। कौन सी घाटी हिमालय के अनुदैर्ध्य घाटी का उदाहरण है? वो है दून घाटी है। नीलांग घाटी किस राज्य में अवस्थित है? वो उत्तराखंड में अवस्थित है। कौन सी घाटी हॉट स्प्रिट के रूप में जानी जाती है? जानी जाती है यूथांग घाटी जानी जाती है। कौन सी? यूथांग घाटी जानी जाती है। अब है घाटी और एक तरफ है राज्य। मर्ख घाटी लद्दाख, कश्मीर घाटी जम्मू कश्मीर, नुब्रा घाटी जम्मू कश्मीर, सुरू घाटी जम्मू कश्मीर, चित्तौड़ घाटी हिमाचल प्रदेश, पर्वती घाटी हिमाचल प्रदेश, सांगला घाटी हिमाचल प्रदेश, मालखन घाटी हिमाचल प्रदेश, कुल्लून घाटी हिमाचल प्रदेश, पांगी घाटी हिमाचल प्रदेश, स्पीति घाटी हिमाचल प्रदेश, लाहुरा घाटी हिमाचल प्रदेश, कांग कांगड़ा घाटी हिमाचल प्रदेश, चंबा घाटी हिमाचल प्रदेश, दून घाटी उत्तराखंड, फूलों की घाटी उत्तराखंड, सोर घाटी उत्तराखंड, नीलांग घाटी उत्तराखंड, जोहर घाटी उत्तराखंड, धर्मा घाटी उत्तराखंड, न्योरा घाटी हिमाचल प्रदेश पश्चिम बंगाल, चुम्बू घाटी सिक्किम, युथांग घाटी सिक्किम, जूकू घाटी नागालैंड, अराकू घाटी आंध्र प्रदेश, कम कम कम्बम कम्बम घाटी देखेंगे आपको तमिलनाडु, शांत घाटी केरल में। ये अक्सर दो घाटियाँ उसमें से इंपॉर्टेंट है, एक फूलों की घाटी, एक साइलेंट घाटी जो है ये थोड़ा सा इंपॉर्टेंट हो जाती है, पूछते हैं कहाँ पास है। चलिए अब इसके आगे हम देखते हैं।
भारत के द्वीपीय समूह, इसके बारे में हम जो पढ़ेंगे वो नेक्स्ट वीडियो में पढ़ेंगे कि भारत में जो द्वीप समूह हैं वो कहाँ-कहाँ पाए जाते हैं। चलिए अभी ये वीडियो यहीं समाप्त करते हैं, उसके बाद हम पॉलिटी के सेक्शन में एक बार फिर से आएंगे जिन्हें जिन्हें आज हमें उपराष्ट्रपति से देखना है। चलिए वीडियो समाप्त करते हैं, धन्यवाद।